तो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी Pre 2016 Pensioners के लिए जो दोस्तों पीसीडीए ने सर्कुलर जारी किया है। दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये जितने भी सर्कुलर जो जारी किए हैं उसका जो है डिटेल्स आपको पता होनी चाहिए। दोस्तों, अब जो सर्कुलर जो है अलग-अलग जहाँ पे आपको नया सर्कुलर जारी होता है या जब भी कोई नया पे कमीशन लागू होता है तो ये आपको जानना ज़रूरी है कि अगर आपका Arrear बनता है तो आपको Arrear मिला है कि नहीं मिला है। यही दोस्तों अभी सर्कुलर नंबर 568 जब हमने डिस्कस किया था उसमें भी बात किया था कि भाई जब, जब भी रिवाइज़ होता है तो उन लोगों को पे, जिन लोगों को एमएससीपी का लाभ मिला कि नहीं मिला, Arrear का नहीं मिला, तो उन लोगों ने जो है इसके लिए कार्रवाई की, इन्होंने इसके लिए पूरा का पूरा जो है जो जो स्टेप्स उठाए थे उठाए और उनको मिला। उसी तरीके से दोस्तों एक और सर्कुलर है वो जो कि 7th pay commission से रिलेटेड है और वो है आपका सर्कुलर नंबर 570। तो दोस्तों इस सर्कुलर को भी आपको जानना ज़रूरी है। ये जो 7th pay commission के टाइम पर लगा था 570 सर्कुलर है और इसमें भी जो है आपको जो है Arrear की बहुत सारे लोगों को Arrear मिल चुका है। कई बार जो है गलती से अगर Arrear नहीं मिला हुआ है तो दोस्तों ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि कई लोग ऐसे थे जिनको कि Arrear मिला ही नहीं और वो लोग ने कभी चेक भी नहीं किया। तो दोस्तों अभी आप अपने जो है पीपीओ में ज़रूर चेक करें कि जो आपको 570 का जो है जो 7th pay commission का जो लागू हुआ था उसके बाद से आपको Arrear मिला है कि नहीं मिला है। अगर तो आपको ये 7th pay commission का लागू होने के बाद आपको Arrear मिल गया है फिर तो दोस्तों कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन अगर Arrear नहीं मिला है तो दोस्तों आपने फिर वही काम करना है जो आपने 568 के लिए किया था, जहाँ पे आपको Arrear नहीं मिला था और आपको कंफर्म हो गया कि आपके पीपीओ में डिटेल्स आपने चेक की, डिटेल चेक करने के बाद से आपको पता चला कि आपका जो है Arrear आपके अकाउंट में नहीं आया हुआ है। तो दोस्तों उसके बाद से आपके जो है कार्रवाई शुरू होती है और ये ज़रूरी भी है क्योंकि ये आपका जो अधिकार है और जब आप इसके लिए लेटर लिखते हैं, इसके लिए जब आप कार्रवाई करते हैं, उसके लिए भी दोस्तों अलग-अलग स्टेप्स बताए गए हैं। अभी तो आप लोगों का स्पर्श में माइग्रेशन हो रहा है जिनका उनको डायरेक्टली जो है सीपी ग्राम के थ्रू कर सकते हैं। अगर इससे पहले आपकी जो पेंशन जो है बैंक से आती रही है तो आपने दोस्तों सीधे बैंक के ऑफिशियल्स के पास जाना है, आपने अपना पीपीओ दिखाना है कि ये आपका पीपीओ है और इसमें आपको जो है आपका क्रेडिट नहीं हुआ है, इसमें जो Arrear है। और आपको जो सर्कुलर भी जो है दोस्तों ये 570, 568 आज की डेट में हर जगह अवेलेबल है। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कोई आपको कोई यूट्यूब चैनल से मिलेगा या कहीं से मिलेगा, आपको ज़रूरत है तो वो भी प्रोवाइड कराया जा सकता है। और नॉर्मली जो है हर जो भी इसके बारे में वीडियो बनाते हैं वो सर्कुलर के कॉपी ज़रूर रखते हैं, क्योंकि ये सर्कुलर दोस्तों जो है ये पब्लिक प्लेटफॉर्म पे है और ये आप ही लोगों के लिए है। और इसमें जो है कि अगर कहीं गलती से आपके अकाउंट में नहीं आया, 70 लाख पेंशनर्स हैं, उनमें से अगर दो परसेंट या एक परसेंट को भी नुकसान होता है तो एक बहुत बड़ा नुकसान है। तो इसीलिए दोस्तों जो है आप इसको ज़रूर चेक करें और चेक करने के बाद से जो है आप इसको जो है, अगर आपको एग्ज़ाम कंफर्म हो जाता है कि आपको जो है Arrear मिलना था और आपको नहीं मिला, तो दोस्तों इसको जो है आप ज़रूर जो है अपना बैंक ऑफिशियल के पास जाएं, उनको पूरा का पूरा अपना डिटेल दें। पीसीडीए को आप डायरेक्टली लेटर लिख सकते हैं, पीसीडीए को आप ईमेल कर सकते हैं, पीसीडीए के फ़ोन पे पहले बात कर लें कि ये ये सिचुएशन है। और निश्चित ही दोस्तों जो जिन जिन लोगों को नहीं अभी पीपीओ मिला है, नहीं है इसका Arrear मिला है, उनको डायरेक्टली उनके अकाउंट में Arrear ट्रांसफ़र हो जाएगा। दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी Pre 2016 Pensioners के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.